Good morning students. Last lecture में हमने डेफिनेशन ऑफ क्लीवेज पढ़ा और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ क्लीवेज, और फिर हमने क्लीवेज में होने वाले जो डिवीजन्स हैं उनमें और माइटोटिक डिवीजन में हमने डिफरेंसेस देखे थे कि उन दोनों में क्या-क्या अंतर होते हैं। अब हम next types, planes and patterns of cleavage पढ़ेंगे। प्लेन्स ऑफ क्लीवेज। जब क्लीवेज होता है उस समय डिवीजन की जो खांचे बनती हैं जो कि जायगोट को डिफरेंट प्लेन से डिवाइडेड करती हैं। ये जो प्लेन्स होते हैं अलग-अलग तरह के होते हैं कि ये जायगोट में किस एंगल से जाते हैं, तो उस बेस पर इनको क्लासिफाई किया है। First is meridional plane, second is vertical plane and third is equatorial plane and fourth is latitudinal और ट्रांसवर्स और horizontal plane. First meridional plane, जिसे रेखांशित तल भी कहते हैं। इस प्लेन में जो क्लीवेज होता है वो जायगोट की मेन एक्सिस के सेंटर से होता है और ये दोनों पोल्स को डिवाइडेड करती है और इससे जो दो खंड बनते हैं, भाग बनते हैं, वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं, आमने सामने के बराबर होते हैं, क्योंकि वो बिल्कुल बीच सेंटर में से कटता है। The, when cleavage furrow bisects both the poles of the egg passing through the animal vegetal axis, the planes of cleavage is called meridional plane. यानी कि एनिमल पोल से वेजिटल पोल की साइड एक्सिस जाता है और बिल्कुल सेंटर में होकर के जाता है, इसलिए जो दो पार्ट्स बनते हैं वो बिल्कुल एक दूसरे के समान होते हैं। और इनका एग्जाम्पल है फ्रॉग और चिक में जो फर्स्ट क्लीवेज होता है वो मेरिडायनल क्लीवेज होता है। Second is vertical cleavage. Vertical cleavage भी जायगोट के एनिमल पोल से वेजिटल पोल की ओर क्लीवेज होता है, लेकिन ये जो क्लीवेज होता है ये बिल्कुल सेंटर से होकर के नहीं जाता है, बीच में से होकर के नहीं जाता है। इसके एग्जाम्पल है एमिया और चिक का जो थर्ड क्लीवेज होता है वो वर्टि-, वर्टिकल प्लेन क्लीवे-, प्लेन में क्लीवेज होता है।
Third is equatorial plane. When cleavage furrow bisect the egg at right angle to the median axis and halfway between the animal and vegetal poles. Means कि जैसे हमने देखा था जो मीडियन एक्सिस था जो कि एक पोल से दूसरी पोल जा रहा था, ये उसके बिल्कुल राइट एंगल पर होता है और उस जायगोट को टू पार्ट्स में डिवाइड करता है, जिसे हम इक्वेटोरियल प्लेन कहते हैं। और ये जो प्लेन होता है बिल्कुल सेंटर से निकलता है। इसके एग्जाम्पल है एम्बिस्टोमा के जो जायगोट होता है उसका ये फिफ्थ क्लीवेज होता है। इसको विषुवत रेखीय तल भी कहते हैं। नेक्स्ट is latitudinal और transverse plane. The transverse plane resemble the equatorial plane but it passes either above और below the equator of the egg. जैसे कि अभी हमने देखा कि जो इक्वेटोरियल प्लेन होती है वो बिल्कुल सेंटर में से होकर के निकलती है, तो लैटिट्यूडनल भी इसी तरह से जो मेन जो एक्सिस होता है उसके वर्टिकल ही होती है, लेकिन ये सेंटर में से होकर के नहीं निकलता, निकलती है। ये सेंटर से या तो ऊपर की ओर होता है या सेंटर के नीचे की तरफ होता है और इसको हम लैटिट्यूडनल प्लेन कहते हैं। इसके एग्जाम्पल है फ्रॉग और एम्फिऑक्सस का थर्ड क्लीवेज, इसलिए इसे अनुप्रस्थ या क्षैतिज तल भी कहते हैं। अब हम इसको डायग्राम से समझ सकते हैं कि ये जो बिल्कुल देखो एनिमल पोल से वेजिटल पोल में बिल्कुल एग्जैक्ट सेंटर में जो क्लीवेज होता है इसको हम मेरिडोनियल, मेरिडाइनल प्लेन कहते हैं, बिल्कुल जो ये सेंटर में है, या हम इसको कहते हैं रेखांशित तल। अब सेकंड जो है इसको बोलते हैं हम वर्टिकल प्लेन। ये जो वर्टिकल प्लेन है ये इस मेरिडाइनल के साइड में है, बिल्कुल ये बीच में नहीं है, लेकिन एक पोल से दूसरे पोल की ओर जा रहा है। ये वाला, ये जो डार्क ब्लैक दिख रहा है ना, अब ये इस एक एनिमल पोल से वेजिटल पोल की ओर जा रहा है, लेकिन ये बिल्कुल भी सेंटर में नहीं है, लेकिन इसलिए अब हम इसको वर्टिकल प्लेन कहते हैं। एंड थर्ड इक्वेटोरियल, ये बिल्कुल बीच में होता है विषुवत रेखा की तरह, तो इसको हम ये एनिमल पोल और वेजिटल पोल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, तो इसको हम बोलते हैं equatorial plane. And next is D latitudinal plane, ये इस इक्वेटोरियल से ऊपर की ओर है, या तो ये ऐसे ऊपर की ओर होता है या फिर इधर बिल्कुल नीचे की ओर होता है, और ये इस, इसके ये इक्वेटोरियल में बिल्कुल नहीं होता है और ऊपर या नीचे की ओर होता है, तो इसको हम इसलिए या तो हम अनुप्रस्थ तल बोलते हैं या इसको लैटिट्यूडनल प्लेन कहते हैं।
Next is patterns of cleavage. इसमें जो जायगोट होता है उसमें जो सेगमेंटेशन होता है या क्लीवेज होता है उसके जो फरोज होते हैं उनका जो पैटर्न होता है अलग-अलग एनिमल्स और अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग तरह का होता है, क्योंकि हर एनिमल में योक का जो अमाउंट होता है और जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो अलग-अलग होता है। तो इस कारण इनका जो पैटर्न है, जो क्लीवेज का पैटर्न है, और वो उनके दूसरे नेक्स्ट जो फरो बनना है या जो डिवीजन होना है वो एक दूसरे के रेस्पेक्ट में उनका जो ओरिएंटेशन होता है वो अलग-अलग होता है। तो इस तरह से इनमें कई तरह के पैटर्न्स ऑफ क्लीवेज पाए जाते हैं और ये सब डिपेंड करता है उस एग में या उस जायगोट में पाए जाने वाले योक का अमाउंट और योक का distribution. First is radial cleavage. इस प्रकार के क्लीवेज में जो कंटिन्यूस में डिविजन्स होते हैं, क्लीवेज होता है, वो सीधे होते हैं और क्लीवेज की जो खांचे होती हैं वो एक दूसरे के राइट एंगल पर काटती हैं। इस प्रकार क्लीवेज से जो ब्लास्टोमियर्स बनती हैं वो सेम साइज के होते हैं और रेडियली अरेंज होते हैं। इस तरह का जो क्लीवेज है वो स्पंजेस, सीलेंट, सीलेंट्रेट्स और एकाइनोडर्मेट्स के एनिमल्स में पाया जाता है। ये रेडियल क्लीवेज में देख सकते हैं, ये देखो फर्स्ट क्लीवेज हुआ यहां से इस डायरेक्शन में। अब जो दूसरा क्लीवेज होगा वो इस फर्स्ट क्लीवेज के राइट एंगल पर होगा। ये फर्स्ट क्लीवेज था, ये दूसरा क्लीवेज इसके राइट एंगल पर हुआ। इसी तरह अब जो नेक्स्ट क्लीवेज होगा, जो सेकंड क्लीवेज हुआ उसके राइट एंगल पर होगा, उससे ये एट सेल स्टेज बनती है। अब जो नेक्स्ट क्लीवेज होगा थर्ड क्लीवेज के राइट एंगल पर होगा और उसे 16 सेल स्टेज बनेगी। इस तरह से जो भी डिवीजन होता है वो पहले वाले डिवीजन के प्लेन के राइट एंगल पर होता है और इसलिए जो सेल्स होती हैं वो समान इक्वल साइज की होती हैं। Next is biradial cleavage. इस प्रकार के क्लीवेज में जो फर्स्ट थ्री क्लीवेज फरोज होती हैं वो एक दूसरे के राइट एंगल पर डिवाइड नहीं करती हैं और क्लीवेज के कारण बनने वाले जो ब्लास्टोमियर्स होते हैं वो दो रोल्स में अरेंज हो जाते हैं और इसका एग्जाम्पल है Ctenophora and Arcella. Next is spiral cleavage. इस प्रकार के क्लीवेज में जायगोट के चारों ओर जो सेल्स के विभिन्न भागों में रोटेशनल मूवमेंट्स पाई जाती है, जिसके कारण क्लीवेज की जो फरोज होती है वो सीधी नहीं होकर के एग के एक्टिव और या हम कह सकते हैं एनिमल और वेजिटल पोल पर ये तिरछी होती हैं और इसको ऑब्लिक क्लीवेज भी कहते हैं। इस तरह का जो क्लीवेज होता है वो रेडियल क्लीवेज का ही मॉडिफाइड फॉर्म होता है और इसमें घूर्णन गति के कारण नीचे वाले स्तर पर जो पाए जाने वाले ब्लास्टोमियर्स होते हैं, ऊपर वाले पाए जाने वाले ब्लास्टोमियर्स के ठीक नीचे नहीं होकर के बीच में उपस्थित होते हैं। और इस कारण ऊपर की जो चार छोटी सेल्स होती हैं, उनको माइक्रो और जो नीचे की जो चार बड़ी सेल्स होती हैं, उनको मैक्रोमियर्स कहते हैं। ये एग्जाम्पल है eggs of Annelidas Mollusca rotifers etcetera ये आप डायग्राम में देख सकते हैं कि कैसे ये स्पाइरली है। ये बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर राइट एंगल से नहीं बन करके ये तिरछे फॉर्म में ये अरेंज होती हैं। नेक्स्ट is bilateral cleavage इस जैसे कि ये नाम से ही पता चल रहा है कि बायलेटरल यानी कि इनमें बायलेटरल टाइप की सिमेट्री प्रेजेंट होती है। इस तरह की क्लीवेज में जो फरोज होती हैं वो इस तरह से होती हैं कि जो न्यू ब्लास्टोमियर सेल्स बनती हैं, उनमें बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। इसमें जो जायगोट होता है, इसमें चार जो सेल्स होती हैं, वो इस तरह से स्थापित होती हैं कि इनमें से दो छोटी और दो बड़ी होती हैं। और ये क्लीवेज भी एक तरह से रेडियल क्लीवेज का ही मॉडिफाइड फॉर्म होता है। इसके एग्जाम्पल्स हैं amphioxus, tunicates, amphibia and higher mammals. ये बायलेटरल क्लीवेज का डायग्राम है। ये आप देखिए इसमें दो सेल्स इस तरह से अरेंज है और ये दो सेल्स इस तरह से अरेंज है। इनमें इस तरह से ये बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। तो स्टूडेंट्स आज हमने प्लेन्स ऑफ जिसमें हमने प्लेन्स देखे मेरिडायनल, वर्टिकल, इक्वेटोरियल और लैटिट्यूडिनल और पैटर्न्स ऑफ क्लीवेज के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने पैटर्न्स देखे radial cleavage, biradial cleavage, spiral cleavage and bilateral cleavage. Okay, thanks class.